Hello students, तो आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, ये class 12 है, biology का है, ठीक है, और ये chapter 1 है sexual reproduction in flowering plants. तो इस चैप्टर से जो है, जो है हम लोग देखेंगे, एमसीक्यू भी देखेंगे और subjective क्वेश्चन भी देखेंगे और उसका आंसर भी जो है इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और शेयर करना है, ठीक है। तो चलिए जो है हम लोग इस चैप्टर से देखते हैं कि कौन सा क्वेश्चन किस ईयर में पूछा है, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि pollination by a snail is called, क्या कहा जाता है। ये क्वेश्चन 2006 के बोर्ड एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। तो देखो, आप पोलिनेशन जो होता है बाय अ स्नेल, तो उसको कहते हैं मेलाकोफिलस, ठीक है। तो ये जो है इसका आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि development of fruits without act of fertilization is called, क्या कहते हैं। देखो इसको जो कहते हैं वो पार्थेनोक्रेपी कहते हैं ना, तो ये जो है इसका ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which part of ovule forms the perisperm. ये क्वेश्चन दोस्तों 2009 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा न्यूसेलस, ठीक है, न्यूसेलस इसका जो है सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन क्या है कि in most cases pollen grains shed at, ठीक है। तो इसका क्या होगा, देखो इसका जो आंसर होगा वो टू सेल्ड या थ्री सेल्ड होगा स्टेज, ठीक है। तो टू सेल्ड और थ्री सेल्ड स्टेज इसका जो है आंसर होगा, ठीक है, यानी यहाँ पर भराएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि in which of the following aril is not found. अब ये क्वेश्चन का आंसर आप खुद से कमेंट करके बताना, बहुत आसान क्वेश्चन है, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन क्या है कि एरिल जो है किस में नहीं पाया जाता है, तो पहला है कस्टर्ड है ना, सेकेंड ऑप्शन देख लो एप्पल है, थर्ड है मैंगो और फोर्थ है लीची, ठीक है। और ये प्रश्न 2012 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो इसका आंसर आप जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हम लोग आगे देखते हैं कि which one is false fruit, ठीक है। अब इसमें से झूठा फल कौन सा है, ठीक है, तो ये, ये है, ठीक है। अच्छा, अब इसको आप छोड़ो, ठीक है, हम यहाँ पर जो है इसका हम ऑप्शन दे रहे हैं, आप बताना, ठीक है। देखो फॉल्स फ्रूट जो होता है ना, फॉल्स फ्रूट जैसे हमारा स्ट्रॉबेरी हो गया है ना, पाइनएप्पल हो गया, मलबरी हो गया है ना, एप्पल्स, पियर्स, ठीक है। तो फॉल्स फ्रूट जो होता है, आ, एक फ्रूट होता है जिसमें क्या होता है कि some of the flesh is not derived from the ovary, ठीक है। तो क्या होते हैं, ओवरी से डिराइव्ड नहीं होते हैं, लेकिन सम एडजेसेंट टिश्यूज है ना, एक्सटीरियर टू the carpel, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखना, ये भी ध्यान में रखना कि फॉल्स फ्रूट जो होता है इसको स्यूडो फ्रूट भी कहा जाता है या स्यूडो कार्प भी कहा जाता है, तो इसको ध्यान में रखना है ना। एग्जाम्पल मैंने बता दिया, स्ट्रॉबेरी हो गया, ठीक है, पाइनएप्पल, मलबरी, एप्पल्स, पियर्स, ठीक है। तो ये जो है फॉल्स फ्रूट के एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ये ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हम लोग आगे देखते हैं कि a flower consisting of both androecium and gynoecium is called. ये क्वेश्चन 2014 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, तो इसका क्या आंसर होगा। अब देखो इसका जो आंसर होगा, ठीक है, तो इसका आंसर होगा आ, हमारा हो जाता है बायोसेक्सुअल फ्लावर, ठीक है। इसको मोनोसियस भी कहते हैं ना। अगर इसका एग्जांपल लिया जाए बायोसेक्सुअल फ्लावर का, तो जैसे हमारा रोज हो गया, चाइना, है ना, तो ये सभी, ठीक है। तो यानी आ, इसका ए फ्लावर जो होता है, ठीक है, कंसिस्टिंग ऑफ बोथ, दोनों इसमें कंटेन होता है एंड्रोसियम और जाइनोसियम, तो उसको कहते हैं बायोसेक्सुअल फ्लावर, ठीक है। तो ये जो है इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग आगे देखते हैं कि the edible part of coconut is क्या कहलाता है, ठीक है। और ये इसके रहे चार ऑप्शंस। क्वेश्चन 2014 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। तो एडिबल पार्ट ऑफ कोकोनट को क्या कहते हैं, तो उसको बोलते हैं द वाइट इंडोस्पर्म, ठीक है। इसको कोकोनट मीट के नाम से भी जो है इसको जाना जाता है, ठीक है। तो क्या होगा हमारा इंडोस्पर्म, ठीक है। तो इंडोस्पर्म जो है ऑप्शन डी में है, तो ऑप्शन डी जो है हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखते हैं कि insect pollinated flowers are known as क्या कहलाता है, ठीक है। तो देखो इंसेक्ट पोलिनेटेड फ्लावर्स जो होते हैं उसको इंटोमोफिलस भी कहते हैं, ठीक है। तो इंटोमोफिलस इसमें है ऑप्शन में नहीं है, ठीक है। तो इसका जो कौन सा ऑप्शन होगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हम लोग आगे देखते हैं। क्वेश्चन क्या है कि the edible part of apple is क्या कहलाता है, ठीक है। तो ये इसके रहे चार ऑप्शंस। अब देखो इडिबल पार्ट जो होता है वो कहलाता है थैलेमस, ठीक है। तो इसमें थैलेमस ऑप्शन फोर में है, तो ये जो है हमारा ऑप्शन डी जो है सही हो जाता है। ये क्वेश्चन 2014 और 2018 में पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो इसको जो है ध्यान में रखना, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि which one is the female gametophyte, ठीक है। तो जेमेटोफाइट इसमें से कौन, इम्ब्रो या एग्स, ठीक है। तो कौन है फीमेल जेमेटोफाइट है ना, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, तो इसका होगा सही ऑप्शन तो इसका होगा इम्ब्रो, ठीक है, है ना। तो इम्ब्रो जो है इम्ब्रो सेक होता है ना, तो इम्ब्रो जो है यानी फर्स्ट वाला जो है करेक्ट हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which part of the flower is the source of saffron, है ना, केसर जिसको बोलते हैं, ऑफ जैफरन, ठीक है। अब इसका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो देखो इसका जो ऑप्शन होगा ऑप्शन इसका बी जो है करेक्ट है, स्टिग्मा, ठीक है। तो इसको जो है आप ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखते हैं कि which type of self pollination takes place in underground bisexual flowers which never open, ठीक है। और ये इसके रहे चार ऑप्शंस, ठीक है। तो अब इसमें बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो इसका सही ऑप्शन ऑप्शन सी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following is diploid structure, ठीक है। तो ये चार ऑप्शन है, एग सेल है, सिनर्जिड है, ठीक है, एंटी पोडल सेल है, सेकेंडरी न्यूक्लियाई है, ठीक है। और ये प्रश्न दोस्तों 2016 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। सही ऑप्शन इसका जो है ऑप्शन डी है, सेकेंडरी न्यूक्लियाई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखते हैं, aril is found in which of the following fruits, कौन सा ऑप्शन होगा, ठीक है। तो एरिल जो है किस में पाया जाता है, इस इन चारों में से किस फ्रूट में जो है पाया जाता है, ठीक है। तो देखो ये जो पाया जाता है वो लीची फ्रूट में पाया जाता है, ठीक है। तो लीची फ्रूट इसका सही ऑप्शन आंसर होगा। अब इसे चारों में बताना आपकी इसमें कौन सा ऑप्शन होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखते हैं, Cross pollination in maize takes place by means of, और ये इसके रहे चार ऑप्शन, ठीक है। इसमें सही ऑप्शन जो है ऑप्शन डी है, ठीक है। ये प्रश्न देखो 2017 में पूछा है, 2019 में भी ये प्रश्न पूछा हुआ है, क्रॉस पोलिनेशन इन मेज है ना, तो ये ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है देखते हैं, the science which deals with the study of fruits is known as, उसको किससे जाना जाता है, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, इसका सही ऑप्शन जो है आप पोमोलॉजी होगा, ठीक है। तो पोमोलॉजी जो है इसका करेक्ट ऑप्शन होता है, ठीक है। तो पोमोलॉजी यानी ऑप्शन ए में है, तो करेक्ट ऑप्शन फर्स्ट ए हो जाएगा, ठीक है। यह प्रश्न 2017 के एग्जाम पूछा हुआ प्रश्न है, इसको भी ध्यान में रखना है। अब नेक्स्ट है conidia is an asexual reproduct reproducing structure of which organism, और ये इसके रहे चार ऑप्शन, ठीक है। अब इसमें बताना है कि चार ऑप्शन में सही ऑप्शन कौन सा है, ठीक है। तो ये रहे, ये प्रश्न 2018 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, एल्गे फंगी बायोफाइट्स है या प्रोटोजोआ है, कौन सा इसका सही ऑप्शन होगा। देखो इसका सही ऑप्शन ऑप्शन बी है फंगी, ठीक है। ऑप्शन बी जो है इसका एकदम करेक्ट ऑप्शन जो है बनता है, तो ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखते हैं, प्रश्न है कि perisperm is remaining part of which of the following, ठीक है। और ये इसके रहे चार ऑप्शन। ये प्रश्न 2019 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। तो पेरिस्पर्म जो होता है तो इसका आंसर आपको बताना है। सही ऑप्शन ऑप्शन इसका ए है न्यूसेला है, ठीक है। तो न्यूसेलस जो है इसका सही ऑप्शन है, ऑप्शन ए जो है करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखते हैं, removal of another to prevent self pollination is called, क्या कहलाता है, एंथेसिस कहलाता है, ठीक है। ये रहे इसके चार ऑप्शन, इसमें सही ऑप्शन कौन सा है, सही ऑप्शन है ऑप्शन बी, ठीक है। ये प्रश्न 2019 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, तो इसको भी ध्यान में रखना।
नेक्स्ट प्रश्न है कि mature angiosperm embryo sac is क्या होता है, ये इसके रहे चार ऑप्शन, ठीक है। तो इसका भी आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। अब जो है हम लोग आगे चलते हैं, ठीक है। ये ऑप्शन आप देख लो, ए में है, ठीक है, बी और सी और डी, ठीक है। ये प्रश्न 2020 के एग्जाम पूछा हुआ प्रश्न है, तो इसका आंसर जो है बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लोग देखते हैं दो मार्क्स वाला। अभी जितने हमने देखा एक एक मार्क्स वाला देखा था, अब जो है दो मार्क्स वाला प्रश्न जो है अब हम लोग देखते हैं, ठीक है। पहला प्रश्न है कि what is double fertilization and triple fusion, ठीक है। ये प्रश्न जो है 2006 में पूछा है और 2008 में पूछा हुआ प्रश्न है। जो है नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लोग देखते हैं, प्रश्न है कि what is parthenocarpy, ठीक है। तो ये जो प्रश्न है वो 2011 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। तो देखो ये जो इसका जो आंसर होगा, ठीक है, पार्थेनोकार्पी, तो एक प्रोसेस है ना, is the process by producing या डेवलपिंग बोल सकते हैं fruits without the process of pollination, है ना, एंड फर्टिलाइजेशन, तो उसको जो है पार्थिनोकार्पी बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो है इसका आंसर है। देखो ये दो टाइप के होते हैं, ठीक है, नेचुरली और आर्टिफिशियली, ठीक है। तो the fruits produce by this process are seedless, ठीक है। और इसे जो uh, ये जो प्रोसेस है, जो फ्रूट प्रोड्यूस होते हैं वो सीडलेस होते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल जैसे एग्जाम्पल में पाइनएप्पल है, बनाना है, है ना, ककम्बर हो गया, ग्रेप्स हो गया, ऑरेंजेज हो गए, ठीक है। तो ये सभी जो है एग्जाम्पल हैं पार्थिनोकार्पी का, ठीक है। इतना बड़ा जो है मैंने थोड़ा सा बता दिया है, इसको आप शॉर्ट में आंसर लिख सकते हो, सिर्फ डिफाइन कर देना है और इसका जो है आंसर जो है एग्जाम्पल एक आध उठे दे देना है, बस हो गया, दो मार्क्स का है, ठीक है। तो सिर्फ डिफाइन करना है और एग्जाम्पल एक दो लिख देना है, हो गया, ठीक है। मैंने बताया कि दो टाइप के होते हैं, ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है अब हम लोग आगे देखते हैं। क्वेश्चन है कि the chromosomal ploidy status of a zygote is, और यहाँ पर आ, खाली स्थान है, ठीक है, क्या भरा गया यहाँ पर। तो देखो यहाँ पर जो भराएगा, इसमें जो फर्स्ट वाला में भराएगा तो वो भराएगा डिप्लॉयड, है ना, डिप्लॉयड डिप्लॉयड टू एन, ठीक है, तो ये होगा। और बी में जो भराएगा वो ट्रिप्लॉयड भराएगा थ्री एन, ठीक है। तो इसको जो है आप ध्यान में रखना, इसको लिख लेना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हम लोग आगे देखते हैं, ये प्रश्न नहीं देखते हैं, ये वाला प्रश्न देखते हैं, what is the significance of double fertilization. तो इसको जो है थोड़ा सा खुद से इसको जो है डिफाइन कर लेना है, ठीक है। अगर इसका डेफिनेशन दिया जाए, है ना, तो इसका सिग्निफिकेंस बत लिखने के लिए कर है। और ये प्रश्न है 2015 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो देखो डबल फर्टिलाइजेशन का जो सिग्निफिकेंस होता है, ठीक है, वो होता है कि double fertilization allows डाइवर्सिफिकेशन, ठीक है, पहला पॉइंट होता है। दूसरा पॉइंट होता है कि it also act as a single, है ना, to produce food only when fertilized, ठीक है, ये सेकेंड हमारा जो है बनता है पॉइंट। थर्ड पॉइंट इसका बनता है कि results in rapid life cycle, ठीक है, तो रैपिड लाइफ साइकिल है, है ना। तो ये तीन पॉइंट है, दो पॉइंट ही लिखना है, दो नंबर का है, ठीक है। तो तीन पॉइंट में से आप कोई भी दो पॉइंट लिख देना एग्जाम में, ठीक है, आपको नंबर्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हम लोग आगे देखते हैं कि write two advantages of seed dormancy, ठीक है। तो सीड डोरमेसी का दो जो है एडवांटेजेज लिखना है, ठीक है। तो देखो डोरमेसी जो होता है वो हेल्प करता है, ठीक है, the seeds in surviving difficult weather condition, ठीक है। तो ख़राब मौसम से जो है ये क्या करता है, सर्वाइव करता है, है ना। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट बनता है कि seed dormancy is also advantageous in providing time for seed dispersal, ठीक है। तो ये जो है हमारा सेकेंड पॉइंट बनता है, सेकेंड एडवांटेजेस बनता है। तो इसको जो है आपको लिख देना है एग्जाम में, मार्क्स जो है मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब जो है तीन मार्क्स वाला जो है अब हम लोग इसको देखते हैं ना, तीन मार्क्स वाला। तो क्या है प्रश्न कि draw a neat and label diagram of a typical anatropous ovule, ठीक है। और ये प्रश्न 2009 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो इसमें डायग्राम करना है तो इस, आप खुद से इसको थो, थोड़ा सा देख लेना है, ठीक है। अगर नहीं बनता है तो फिर भी आप कमेंट कीजिएगा, उसको बताएंगे, ठीक है। अब इसमें जो है कि what are fruits, draw label diagram of it showing the internal part, ठीक है। तो इसको जो है ये जो स्क्रीन पर जो इमेज आ रहा है, ठीक है, तो स्क्रीन पर जो इमेज आ रहा है उसको आप जो है इसको ड्रॉ कर लेना है कॉपी में और इसका नाम जो है लिख देना है। यह प्रश्न 2010 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो फ्रूट्स क्या होते हैं, ठीक है। तो देखो फ्रूट्स जो होते हैं वो सीड बियरिंग स्ट्रक्चर है ना, formed from the ovaries of only flowering plants, ठीक है। तो flowering प्लांट्स ही क्या होते हैं, ये फॉर्म होते हैं, ठीक है। तो a fruit is soft, soft होता है, pulpy parts of a flowering plant that contain seed, है ना। और जो फ्रूट के पल्पी पार्ट होते हैं, है ना, तो वो क्या कर, कंटेन करते हैं, सीड्स को कंटेन करते हैं। फिर इसमें आ, और भी इंफॉर्मेशन रखना है कि it is formed from the ovaries, है ना, ऑफ एंजियोस्पर्म, ठीक है। इसको भी थोड़ा सा ध्यान में रखना है। तो इतना पॉइंट लिख देंगे तो नंबर आराम से मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको जो है आ, लिख देना, ठीक है, और इमेज जो है उसको बना देना है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न जो है अब हम लोग देखते हैं कि how does embryo develop in dicotyledon, what are the differences between monocot and dicot embryo, ठीक है। ये देखो प्रश्न 2011 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। तो इसमें जो है आपको बताना है कि कैसे एम्ब्रियो जो डेवलप्ड होता है इन डाइकोटिलेडन्स, तो उसको जो है उसके बारे में आपको बताना है। फिर बताना है कि क्या डिफरेंस होते हैं मोनोकोट और डिक्टोकेट एम्ब्रियो में, ठीक है। तो ये प्रश्न पूछा है। चलिए जो है हम लोग इसका आंसर जानते हैं और इसको जो है कॉपी में नोट डाउन कर लेना, ठीक है। तो इतना जो हम लोग आंसर लिख देंगे, है ना, तो आराम से जो है तीन मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट जो प्रश्न है कि what do you understand by double fertilization, give its significance, ठीक है। तो अब इसमें बताना है, ठीक है। तो देखो इसका जो आ, पहली बार जो ऑब्जर्व किए थे, ठीक है, यानी ये जो फिनोमेना है डबल फर्टिलाइजेशन, इसको पहली बार ऑब्जर्व किया गया था एस जी नवास नवासिन, है ना, के द्वारा जो है फर्स्ट बार ऑब्जर्व किया गया था। कब किया गया था? तो अठारह सौ अंठानवे में किया गया था, ठीक है। आ, ये होता क्या है डबल फर्टिलाइजेशन, ठीक है। तो ये होता है कि पोलन ग्रेन्स जो होते हैं आफ्टर जर्मिनेशन, जर्मिनेशन के बाद प्रोड्यूस करते हैं टू मेल जेमेट्स, ठीक है, आ, या मेल न्यूक्लिया भी बोल सकते हैं, या इन पोलन ट्यूब्स, ठीक है। तो इसमें जो वन मेल जेमेट्स होते हैं वो फ्यूज होते हैं with the egg cell of ovule, ठीक है। अब वो क्या फॉर्म करते हैं? तो फॉर्म वो करते हैं जैगोट, ठीक है। अब जब अब और जब दूसरा जो मेल जेमेट्स होता है वो फ्यूज होता है विद the secondary nuclei, ठीक है। तो होता क्या है कि यदि सेकेंड मेल जेमेट फ्यूज होता है विद सेकेंडरी न्यूक्लियाई तो फॉर्म क्या करता है? इंडोस्पर्म, ठीक है। तब जो है हम लोग इसको जो है बोलते हैं डबल फर्टिलाइजेशन, है ना। तो ये होता है। इसका सिग्निफिकेंस क्या होता है? तो the result of double fertilization embryo and endosperm are found in seed, ठीक है। तो इंडोस्पर्म जो होता है जो हमें जो देता है nourishment to the embryo in dormant stage of seed, है ना। तो ये क्या होता है? Due to presence of endosperm the seed are viable form several months और ईयर्स, ठीक है। तो ये जो है इसके सिग्निफिकेंस बनते हैं, ठीक है। तो इसको भी जो है लिख लेना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग आगे देखते हैं, इसमें भी वही करना है। आ, क्या करना है कि draw a neat label diagram typical angiosperm. Angiosperm ovule का जो है आपको आ, लेबल डायग्राम जो है आपको ड्रॉ करना है, ठीक है। और ये प्रश्न 2013 में और 2015 में पूछा हुआ प्रश्न है। तो ये जो स्क्रीन पर जो इमेज आ रहा है इसका जो है आपको इमेज बना लेना है और इसका जो है नाम आपको लिख देना है, ठीक है। तो ये आ, इसका पिक्चर आपको बना लेना है, ठीक है। तो ये हो गया इसका जो है आंसर, ठीक है। अब जो है हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन आगे चलते हैं, देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि choose and the label the diagram with appropriate term from the option given, ठीक है।
अब ये जो आ, पिक्चर है जो आपके स्क्रीन पर आ रहा है, ठीक है, तो इसका जो है आ, इसमें जो है नाम आपको लिखना है, ठीक है। और ये प्रश्न 2014 के एग्जाम पूछा हुआ प्रश्न है, तो इसको जो है आप ज़रूर लिखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आ, इसमें देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि write short note on the following, embryo sac पर लिखना है, इंडोस्पर्म पर लिखना है ना, पार्थेनो कार्पिक फ्रूट पर लिखना है। यह प्रश्न 2016 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। तो चलिए जो हम लोग इसका आंसर जानते हैं। तो देखो क्या होता है कि एम्ब्रियो सैक, ठीक है, it is an oval multicellular structure which is embedded in the nucellus, ठीक है। तो ये हो गया। अब इंडोस्पर्म को डिफाइन करना है तो सिंपल सा लैंग्वेज में डिफाइन करना है कि it is a special nutritive tissue, ठीक है, which is gametophytic and past fertilization produce in flowering plant, ठीक है। तो ये भी इसका जो है शॉर्ट डिफाइन हो जाता है। थर्ड वाला को डिफाइन करना है तो ये इसको करना है कि the fruit which does not bear seeds, ठीक है। तो आ, वैसे फ्रूट्स जो सीड बियर नहीं करते हैं, ठीक है, and they develop without fertilization, और वो बिना फर्टिलाइजेशन के प्रोड्यूस होते हैं, डेवलप होते हैं, तो ऐसे फ्रूट्स को जो है पार्थेनोकार्पिक फ्रूट्स कहते हैं, ठीक है। तो ये जो है इसका डिफिनेशन हो जाता है, ठीक है, शॉर्ट नोट हो जाता है। ये प्रश्न 2016 के एग्जाम पूछा था, तो इसको जो है ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि why the process of fertilization in angiosperm is referred as a double fertilization. यह प्रश्न 2019 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा, तो एंजियोस्पर्म जो होता है, ठीक है, इसको flowering प्लांट्स भी कहते हैं, अंडरगो एन यूनिक प्रोसेस, ठीक है, यूनिक प्रोसेस के अंडरगो होता है, ठीक है, और जिसको जो है डबल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। होता क्या है कि पोलिनेशन के बाद क्या होता है कि brings pollen grain to the to a flowers female, है ना, reproductive structure, a pollen tube release two sperm cells, ठीक है, the second term cells fuses with two polar nuclei तो क्रिएटिंग अ ट्राइप्लॉइड इंडोस्पर्म। तो ये जो है इसके आंसर बनते हैं, इसको भी आपको लिख लेना है, ठीक है। और नेक्स्ट जो है अब पाँच नंबर वाला जो है देखते हैं, ठीक है। पाँच नंबर वाला प्रश्न को हम लोग देखते हैं। प्रश्न है कि what is पोलेम्ब्रायोनी, ठीक है, discuss its causes and importance. ये प्रश्न 2011 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो इसका जो है इसका भी आंसर लिख लेना है, ठीक है। तो इसका आंसर अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि how do seeds and fruits develop in angiosperm, explain with example, ठीक है। तो ये 2012 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, तो इसका जो है आंसर आपको लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न जो है हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रश्न है कि differentiate between self and cross pollination, mention two contrivances of each, ठीक है। और ये प्रश्न 2014 के एग्जाम पूछा हुआ प्रश्न है, तो ये सारे प्रश्न जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट PYQ बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफाइन पोलिनेशन, पोलिनेशन को डिफाइन करना है। Give an account of the varied means of cross pollination in plants. और ये प्रश्न 2016 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, तो इसको भी जो है ध्यान में रखना, ठीक है। इसका भी आंसर आपको लिख लेना है, ठीक है। और नेक्स्ट प्रश्न जो है देखते हैं कि describe the structure of typical angiospermic microsporangium with diagram, also explain the function of each part. और ये प्रश्न 2018 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान में रखना है, ठीक है, इसका भी आंसर लिखना है। नेक्स्ट प्रश्न है कि what do you understand by seed dormancy, ठीक है। सीड डोर्मेसी से आप क्या समझते हैं, what are the natural ways of breaking the seed dormancy. और ये प्रश्न 2019 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये सभी ये बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि with a neat diagram explain the development of a seven celled eight nucleate a female gametophyte in angiosperm. ये प्रश्न 2020 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो ये सारे के सारे प्रश्न जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट बनते हैं, ठीक है। तो इसका जो है आंसर लिखना है, ठीक है। आंसर आप सभी का जो है आपको लिखना है। तो इस तरह से जो है हमने मोस्ट इम्पोर्टेंट PYQ देखा, कुछ का आंसर हमने जाना, कुछ का आंसर खुद से बनाना था, ठीक है। तो इसको आप ज़रूर बनाना, ठीक है। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और शेयर करना है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर most important previous year question paper मिलते हैं, चाहे फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, biology हो ना, कंप्यूटर साइंस का भी अपलोड किया जाएगा, ठीक है। और मैथ का भी मिलते रहेगा, इंग्लिश का भी मिलते रहेगा, हिंदी का भी मिलेगा, ठीक है। तो सारे सब्जेक्ट का जो है यहाँ पर मोस्ट इम्पोर्टेंट PYQ मिलते रहेंगे, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना है। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही है, साथ ही साथ इसको लाइक भी करना है और कमेंट भी करना है कि जो वीडियो होता है वो कैसा जो है लगता है, ठीक है। तो आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।